Welcome to Power Education Point.
Power education point के चैनल में आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे यूपी बोर्ड कक्षा बारहवीं के भौतिक विज्ञान के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। यूपी बोर्ड class 12 physics आपको 10 नंबर पूरे मिल सकते हैं, जो कि दो प्रश्न स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं। ये पाँच पाँच नंबर के एक प्रश्न है, जो कि दो प्रश्न है, तो आपको पूरे पूरे 10 नंबर पक्के हो सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा जरूर, जिससे कि आपको 4 मार्च 2024 में जो फिजिक्स का पेपर आने वाला है, ये प्रश्न दोनों मिल सकते हैं, तो आपके 10 नंबर अभी से पक्के हो जाएगा। पूरा वीडियो अंत तक देखिएगा। इसकी पीडीएफ ही हमारे Telegram channel power education point channel पर मिल जाएगी। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, अपने दोस्तों में शेयर, जब वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा। तो सबसे पहला प्रश्न इसमें दिया गया है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का नामांकित किरण आरेख बनाइए तथा इसकी आवर्धन क्षमता का सूत्र ज्ञात कीजिए जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनता है। देखिए इस वीडियो में फिगर भी रहेगा, तो फिगर को मैं तो बता नहीं सकता बोल के, इसलिए आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे तो वहाँ से आप फिगर को देख लीजिएगा, बना लीजिएगा। तो एक बार अपने से प्रश्न उत्तर जरूर से लिखने की कोशिश करिएगा। तो सबसे पहले पहले प्रश्न का उत्तर देते हैं। ये प्रश्न 5 नंबर का है आपका, ठीक है। उत्तर में क्या लिखेंगे, यौगिक अथवा संयुक्त सूक्ष्मदर्शी यह एक ऐसा प्रकाशिक यंत्र है जो आँख के समीप स्थित अत्यधिक छोटी वस्तुओं को देखने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। इसकी आवर्धन क्षमता सरल सूक्ष्मदर्शी की तुलना में बहुत अधिक होती है। संरचना, इसमें धातु की एक लंबी बेलनाकार नली के एक सिरे पर कम फोकस दूरी वह छोटे द्वारक का उत्तल लेंस लगा होता है, जिसे अभिदृश्यक लेंस ओ कहते हैं। नली के दूसरे सिरे पर एक एनी छोटी नली लगी होती है। अब देखते हैं फिगर में, फिगर बनाना जरूरी है आपको पेपर में, जिससे कि आपको अच्छे से नंबर मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए फिगर को देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या टेलीग्राम से पीडीएफ ज्वाइन करके उसको जरूर से एक बार बनाने की कोशिश करिए। ये 5 नंबर का प्रश्न है, मजाक में मत लीजिएगा, पेपर में आ सकता है, ठीक है। इसके बाद लिखना है आपको, जिसके बाहरी फिगर बनाने के बाद उसके जस्ट नीचे लिखना है, जिसके बाहरी सिरे पर अधिक फोकस दूरी तथा बड़े द्वारक वाला एक दूसरा उत्तल लेंस लगा होता है, जिसे नेत्रिका अथवा नेत्रिका लेंस कैपिटल ई कहते हैं। नेत्रिका के फोकस पर क्रॉस तार लगे रहते हैं। उपकरण में लगी दंतुर दंड चक्र व्यवस्था द्वारा प्रथम नली को दूसरे नली के भीतर आगे अथवा पीछे घिसकाकर अभिदृश्यक व अभिनेत्र लेंस के बीच की दूरी को बदला जा सकता है।
ठीक है, फिर आपको लिखना है, ये सॉल्यूशन भी करना है कि इसको इसमें सॉल्यूशन भी करना है, तो इसको देखते रहिएगा। जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनता है, इस स्थिति में प्रतिबिंब ए टू बी टू की नेत्रिका से दूरी वी ई बराबर माइनस डी, कैपिटल में डी लिखिएगा, जैसा कि आपको दिख ही रहा है। अतः सूत्र में एक बट्टा वी माइनस एक बट्टा यू बराबर एक बट्टा एफ में चिन्ह सहित मान, ये आपको सूत्र लगाना है लेंस की, ठीक है। फिर उसके बाद इसको सॉल्यूशन करना है। आपको पीडीएफ हमारे Telegram channel Power Education Point पर मिल जाएगी, तो इसको डाउनलोड करके इसको सॉल्यूशन जरूर करिएगा। तो आवर्धन क्षमता बराबर आपका आ जाएगा यम बराबर माइनस भी जीरो बटे में you zero और ब्रैकेट में एक प्लस डी बटे एफ ई ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। दूसरा प्रश्न जो कि पाँच नंबर का, ये भी बहुत ही most important है, तो ध्यान से देखिएगा पूरा वीडियो, और इसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel Power Education Point पर मिल जाएगी। दूसरा प्रश्न क्या है, प्रकाश के विवर्तन से आप क्या समझते हैं, ये तो इसमें पहला प्रश्न पॉइंट हो गया। एक पतली झिरी से प्रकाश के विवर्तन के कारण प्राप्त विवर्तन प्रारूप की व्याख्या कीजिए, ये भी दूसरा क्वेश्चन। इसमें दो क्वेश्चन पूछे गए हैं जो कि आपके दस नंबर पाँच नंबर पूरे हो सकते हैं, ठीक है। पूरा वीडियो अंत तक देखिएगा तभी समझ में आएगा। तो सबसे पहले प्रकाश का विवर्तन पॉइंट देखते हैं, ठीक है। प्रकाश का विवर्तन हेडी डालेंगे। जब प्रकाश की अवरो किसी अवरोध ऑब्स्टिकल या द्वारक एपर्चर पर जिसका आकार प्रकाश के तरंग दैर्घ्य के क्रम का हो आपतित होता है, जो अवरोध या द्वारक के किनारों पर प्रकाश ऋजुरेखी संचरण से विचलित होकर मुड़ जाता है। जिस स्थान पर ज्यामितीय छाया बननी चाहिए थी वहां पर वहां भी कुछ प्रकाश पहुंच जाता है। अवरोध या द्वारक के किनारों पर प्रकाश का यह मुड़ना प्रकाश का विवर्तन कहलाता है। प्रकाश का विवर्तन निम्नलिखित दो घटनाओं से प्रदर्शित होता है। पहला, ज्यामितीय छाया में प्रकाश का पहुंचना। दूसरा, एक समान प्रतिदीप्त प्रदीप्त क्षेत्र में फ्रिंजों का बनना। बात करते हैं एक पतली झिर्रा से प्रकाश का विवर्तन। तो चित्र में एक यहाँ पे चित्र दिया गया, उसको जरूर से बनाना है जिससे कि आपको पूरे पूरे अच्छे से नंबर मिल जाए, पाँच नंबर। चित्र में यस एक बिंदुवत एक वर्णी प्रकाश स्रोत है। यह लेंस कैपिटल यह, यह लेंस कैपिटल एल के प्रथम फोकस पर रखा है, ठीक है। अतः अतः यस से चली प्रकाश किरण लेंस कैपिटल एल से अपवर्तन के पश्चात एक समांतर किरण पुंज के रूप में निकलेगी। समांतर किरणों का यह किरण पुंज एक समतल तरंगाग्र wave front W capital W W फिर का निर्माण करता है। इस लेंस में कैपिटल एल के सामने एक लंबी संकीर्ण स्लिट ए बी रखी, कैपिटल ए बी रखी है, जिस पर यह समतल तरंगाग्र लंबवत आपतित होता है, स्लिट की चौड़ाई से है। जैसे यह तरंगाग्र स्लिट पर आपतित होती है तो हाइगेंस के तरंग संचरण संबंधी द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांतानुसार तरंगाग्र का प्रत्येक बिंदु नए तरंग उत्पादक स्रोत का कार्य करता है तथा इनसे द्वितीयक तरंगिकाएं निकलने लगती हैं। इन विवर्तीय किरणों का लेंस एल कैपिटल एल टू द्वारा पर्दे कैपिटल वाई वाई पर फोकस कर लिया जाता है। स्लिट से एक नियत कोण पर विवर्ती सभी किरणों पर्दे के एक बिंदु पर फोकस होती हैं। इस प्रकार पर्दे पर विवर्तन प्रारूप डिफ्रैक्शन पैटर्न प्राप्त होता है, जैसा कि आपको फिगर में दिया गया है। ध्यान से देखिएगा, पूरी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। एक बार उसको रीड करिएगा, वॉच करिएगा वीडियो को पूरा, और फिर टेलीग्राम से पीडीएफ डाउनलोड कर कर इसको वॉच कीजिएगा, अपने से फिगर बनाइएगा। और व्याख्या, अब बात करते हैं व्याख्या, एक्सप्लेनेशन भी देना है इस, इसका उत्तर का। तो जो तरंगिकाएँ थीटा बराबर शून्य कोण पर विवर्तित होकर पर्दे के केंद्रीय बिंदु कैपिटल पी पर अध्यारोपित होती हैं, वे सभी समान कला में होती हैं, अर्थात उनके बीच कलांतर शून्य होता है। इसलिए कैपिटल पी स्मॉल वाई पर एक दीप्त फ्रिंज बैंड होता है, प्राप्त होता है। यह एक दीप्त चौड़ी पट्टी होती है। एक केंद्रीय बैंड के दोनों ओर घटती हुई तीव्रता के अदीप्त व दीप्त बैंड एकांतर क्रम में प्राप्त होते हैं। इस प्रकार पर्दे पर प्राप्त दीप्त व अदीप्त बैंडों का यह प्रारूप विवर्तन प्रारूप कहलाता है। रेखाचित्र स्लिट जितना कम चौड़ाई का होता है उसका विवर्तन प्रारूप उतना ही अत्यधिक फैला होता है तथा केंद्रीय बैंड पट्टी उतना ही अधिक चौड़ा होता है। तो ये रहा आपका दोनों क्वेश्चन। दोनों क्वेश्चन पाँच पाँच नंबर के थे, जो कि आपको 10 नंबर इस पेपर में, फिजिक्स के पेपर में 4 मार्च 2024 को आपको दिला सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
देखने के लिए धन्यवाद। Power Education Point पर लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें।